हेलो फ्रेंज अब हम हरिद्वार से जिम कॉर्बिट जा रहे हैं for a weekend trip प्रैनती कुछ कहना चाहते हो नहीं नहीं शाय फील हो रहा है येस ओके ठीक है तो आप हमारे साथ हमारी ये जर्नी देखिए and enjoy करिए ये जिसने बहा संदर लगा है ग्रीन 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 जी देखो जंगल का रास्ता शुरू हो देया है जेने लिए चैनकोवेट चिंकाबेट, या, रोड तो अच्छी बनीवी है, पहले हम अपने जाएंगे, रिसॉर्ट, वहां से लंच करके, फिर हम जाएंगे, जंगल साफारी, वेदर लगिली अच्छा है, धूप निकल गई, वहना हमें पूरे रास्ते फॉग मिला है, एनिमल्स दिखने के चांचे स सही में दूर दूर तक कोई गाड़ी नहीं है, एक थी वो पैली बुड़ी थी, हाँ चलो हो सकता है हेलो, हम अपने पहुच गए है रिसॉट, जिम कॉर्बेट में है हम अब हम बेट करें हमारा रूम मिल जाए, फिर उसके बाद हम जाएंगे, सफारी करने हम अपनी रिसॉट में है, रिसॉट का नाम है कॉर्बेट ट्रीट आओ यहां का छोटा सा रिसेप्शन है बट अच्छा लग रहा है वैदर सनी डे है हमारी जीब भी आ गई है यह कैफिट एरिया है यहां का बाहर सेटिंग एरिया बना रखा है जहां पे बॉनफायर रहतगी और टी टाइम यहां पे आइधिंग सेटिंग एरिया है कैफिट एरिया है अभी हम लंच करेंगे यहां यहां पे स्वीट है टू बेड्स के एकॉर्डिंग यहां पे इस पेस है यहां पे अच्छा बना रखा है काफी हट स्टाइल का डिफ्रेंट वे में दे रखी है इन्होंने सारी स्टे के लिए यह पूरी प्रॉपर्टी एक लॉंग लेंथ के अंदर है ग्राउंड वगेरा यहां पे नहीं है स्टेमिंग पूल वागेरा वह सब है प्लस पोर्ट एक्टिविटी इंडोर आउट्डोर वह सब है लेकिन किसी को अगर क्रिकेट ग्राउंड के पॉपर्स से चाहिए स्पेस तो वह नहीं है यहां बट ओवरल इस नाइस अब हम स्विमिंग पूल की साइड जा रहे है बहुत अच्छा लग रहे हैं यहां पे बहुत पीसफुल है बिल्कुल भी शोर नहीं और एकदम जंगल के पास में है यह स्विमिंग पूल है यहां का अभी तो बहुत थंड है जैन का मंत है यहां पी यह सिटिंग का दे रखा है तो पहां पास में होड़े बंदो कर fender दो स्वे फ्टर में जैख देकर अर ब्लु टाइगर है हमारा ब्लु टाइगर, लंच रेडी है, अब हम लंच करेंगे गे पर नौन विज नहीं है, तो में भी शायद वो डिनर में हो, फिलाल तो पनीर से काम चला लेते हैं, लंच में नहीं है, लंच में डाल है, मटर पनीर है, रहता है, और ये कुछ तो आलू अब हम सफारी के लिए जा रहे है यह हमारी जीप है अब सब सेटल होंगे एंड लेट्स गो अब हम सफारी पे जा रहे हैं हमारी ओपर जीप हम रास्ट में है और कुछ लोग चिड़ रहे हैं कि हम लास्ट में क्यों है